हम United फैंस को लगा कि यार लेनी योरो और जोशा जग्जी की साइनिंग के बाद इस ट्रांसर विंडो को तो हमी रूल करने वाले हैं लेकिन हकीका था हमारे सामने आच चुकी है यहाँ पर United दो साइनिंग करने के अलावा किसी तीसी साइनिंग के बारे में अभी सोच नहीं रही है मतलब here we go भी तक हमने हासिल नहीं किया तो वहीं दूसरी तरफ आप देखो कि उनका सबसे बड़ा राइवल अपने सबसे इंपोर्टेंट पोजीशन को strong करने वाला है एक बहुत ही बहतरीन प्लेयर के साथ और जिसको हम यहाँ पर अपने क्लब में आते देखने की उम्मीद लगाए बैटे थे जिसको यहाँ पर बार्सलोना काफी ताइम से मोनिटर कर रही है और यहाँ पर बार्सलोना को बेचने के लिए रियाल सोसेदाद इस वक्त पर तयार हो चुका है बस जो ट्रांसफर अमाउंट है वो नेगोशेट होना बाकी है और जैसा कि मैंने आज से दो अफ़ते पहले बोला भी था कि ऐसा कहीं गिवन रूल नहीं है कि मार्टिन जूबी मेंडी यहाँ पर अपने जो करेंट क्लब उसको छोड़के जाएंगे नहीं किसी और क्लब में इस जाज यहाँ पर लिवरपूल इस नेगोसियेशन में बहुत आगे पहुँच चुकी और पता है लिवरपूल ने बहुत टाइम वेट किया इस ट्रांसफर के लिए क्योंकि आप देखोगे युनाइटिट का जब पैसा एक हद तक आप देखते हो कि exhaust हो चुका और जब तक वो player sale नहीं करने तब तक वो नया player लेकर भी नहीं आ पाएंगे और दूसी तरफ आप देखोगे बारसलोना यहाँ पर अभी उस position के बारे में सोच ने रही है उनकी priority Danny Allmore और Niko Williams थे और इसी वज़े से यहाँ पर Liverpool के लिए यह पूरी deal आसान हो चुकी और इतना सब को पता था Michael Edwards के आने के बाद Liverpool का जो transfer structure होगा वो बहुत better होने वाला है अब देखो RNA slot का यह पहला season है उनको definitely number 6 चाहिए और मैंने जैसे की बताया था कि यहाँ पर जो modern day आपके CDM players आपको देखने को मिल रहे है जो कि आपके CDM players है जो कि आपको creative side पर भी काफी मदद कर सकते हैं वैसा एक player है Martin Zubimendi Martin Zubimendi is not like Amrabad या फिर आपके यहाँ पर अगर आप बात करो Casemiro but Martin Zubimendi is more like आपके Sergio Busquets profile वाला player जो कि आपको defensive cover भी दे रहे लेकिन ball progression के मामले भी वो काफी बहतरी ने और इसलिए मैं चाहता था कि यहाँ पर United थोड़ा सा इस deal को explore करने की कोशिश करे और वो Martin Zubimendi को यहाँ पर Old Trafford लाने की कोशिश करे बट वही वाली बात है यहाँ पर कि हम जो हमारे सामने deals बिलकुल open रखी हुई जिनके सान हम personal terms agree कर चुके हम अभी उन deals को ही finalize नहीं कर पाने चाहिए आप यहाँ पर बात करो माजरूई की या फिर आप बात करो यहाँ पर मताय जिलेट के और जैसे जैसे दिन बीत रहे है न वैसे वैसे माजरूई की deal तो कम होती दिख रही है मुझे क्योंकि वैन बिसाका अभी तक यहाँ पर आपके West Ham की offer को accept नहीं की है और यहाँ पर United भी अपना जो asking amount है उसके आसपास West Ham को आते नहीं देख रही है और देखो United ने उगारते का जो interest था वो तो drop करी दिया है और अब क्योंकि स्गूबी में इंडी Liverpool को join करें तो उनको CDM position अपनी बहुत बहतर करनी पड़ेगी क्योंकि उन्होंने यह proof किया pre-season tour पे कि उनकी team में इतने जादा players की कमी है नहीं और Liverpool अगर अपने setup के साथ जाएगी और थोड़ा सा better planning के साथ जाएगी तो definitely वो season में यहाँ पर top 4 निकाल सकते है United on the other hand अगर आप देखो बहुत सारे changes हुए है आपके Rafael Varane चले गए है, Marshall चले गए है आपको यहाँ पर पता है कि आपने wage bill तो हलका किया है लेकिन उसके साथ यहाँ पर जो आपके current wage structure पर जो players अभी currently मौझूद है उनको sell करना और भी तत इंपॉर्टेंट हो गया अगर आप squad को better करना चाहते हो मताय जिलेट की deal के लिए हमने कोई bid place नहीं की है जो हमने last bid place की थी, वो bid हमारी reject होगी बाइन मेंने केहंट से और अभी इस point of time पे एक centre-back season की शुरुआत से पहले लापाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है क्योंकि जब तक आप player sell नहीं करोता तक आप कैसे basically अपने squad को upgrade करोगे अब देको लिवरपूल यहाँ पर CDM player के बाद हो सकता है एक centre-back के लिए भी जाए लेकिन यहाँ पर United के लिए वैस आपके यूसुफ उफाना की deal है वो बहुत important होगी अब यूसुफ उफाना ने personal terms agree कर लिए इसी Milan के साथ लेकिन यह same situation आपके जौशुआ जग्जी की deal में भी थी लेकिन उस point of time पर United ने वो deal hijack कर ली अब यहाँ पर क्या यूसुफ उफाना के लिए 30 million या 35 million का offer United place कर सकती है क्योंकि अभी देखो community shield हमारा 10 तारीक को और अभी भी हमारे पास Casamiro का backup और कोई है नहीं और Casamiro के पास legs नहीं है यह चीज हमने अभी preseason tour पर देख लिया बहुत सारे games में जो majority goals है वो Casamiro के आप बोलोगे यहाँ पर lack of attention की बात करो या फिर वो match sharpness की बात करो उसकी हमने complete किये and Liverpool वाला game तो I think one of the worst game था Casamiro का अभी जितने भी matches Casamiro ने खेलने हैं इस preseason के tour पर अब क्या है United को यहाँ पर एक striker भी चाहिए क्योंकि आपका Hoyland का जो track record रहा है पिछले डेड़ साल में इतनी बार वो injured हुए कि यहाँ पर उनकी ऊपर आप rely कर पाऊगे या नहीं यह कहाँ आपाना मुश्किल हो Joshua Zagzi खुद ही बोल रहे है का I'm not a 9, I'm not a 10, I'm a 9.5 मतलब he's a creative forward जिससे आप goals expect कर सकते हो बट वो आपको एक center forward वाली presence देगा नहीं आपको final third के अंदर अब United का अगर आप देखोगे goals पर game ratio वैसे ही बहुत ज़दा खराब है last year हमने पूरा season खेलिया Premier League का और अमारा GD जो था वो minus मेरा same Champions League में भी रहा हमारा हाल defense upgrade करना बहुत ज़रूरी है लेकिन उसके साथ यहाँ पर Ivan Tony की जो possibility के United join करने की वो rule out कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है और यहाँ पर आप देखोगे कि definitely situations arise हो सकती है कि अगर हमारे पास budget बचता है तो शायद हम एक center forward Rasmus Hoyland के competition के तौर पर जरूर लेकर आए लेकिन वही कहते है कि भाई कभी कभी जो एक तरफा आशिकी होती है वो थोड़ी महंगी पड़ जाती है यही अभी हाल United के साथ है और Ed Tenek के साथ है आप देखो यहाँ पर Frankie Dion के case में हम पिछले 2 साल से interested है लेकिन Frankie Dion को अभी तक club में लेकर नहीं है और कल ठीक है बले ही वो यहाँ पर आपकी बहुती least reliable sources से न्यूस आई है लेकिन यह न्यूस तो आई है कि यहाँ पर United Frankie Dion के लिए जा सकती है once they'll sign Acidium player अब मुझे यह समझ में नहीं रहा है अभी तक आपने Ericsson को बेचा नहीं है आपको Mason Mount को भी use करना है आपने भी Scott McTorne की deal भी forward नहीं कि और यहाँ पर Fulham के end से अब कोई नया proposal नहीं आएगा ऐसा यहाँ पर reporters report कर रहे है तो अगर यहाँ पर आपके पास already midfielders हैं तो Frankie Dion की signing किस तरीके से sense बना रही है और यहाँ पर आप देखो तो Frankie Dion का जो current wage है वो है 37 million का पर year का वो बंदा चाही रहा है कि मैं अपना contract run out करूँ और जो bonuses है वो Barcelona से उठाऊँ और फिर मैं नया club choose करूँ यहाँ पर Barcelona को चाहिए वो पैसा और Barcelona definitely market में अगर आती है news कि भही है Frankie Dion के लिए buyers है इस बार Barcelona शायद वो gamble ना खेले कि भाई रोक लेते हैं fan favorite है यह है वो है त्यूंकि इस point of time पर वो चाह रहे है कि उनके squad को थोड़ा सा better किया जा सके और जो players यहाँ पर आपके injured रहे हैं काफी लंबे time से या फिर जो players actual में sellable asset है उनको उनसे move on किया जाए और उसमें Frankie Diong का नाम आता है लेकिन मेरे ख्याल में अब हमें हमें हमारा obsession जो है Frankie Diong के साथ वो end कर देना चाहिए हमें इस point of time पर CDM player चाहिए, center back चाहिए और left back player चाहिए अब जैसे कि मैंने बोला कि माज़रूई की deal अगर आपकी forward नहीं हो रही है तो फिर आप left back के तौर पर right back के तौर पर backup कौन देख रहे है को कि बिसाका अगर आपका नया contract sign नहीं करेगा जो कि आप दोगे नहीं उनको तो फिर next year में जाते में आपके ये players as a free agent walk out करेंगे तो इस साल में आप अगर देख रहे हो कि आपके पास है opportunity जहाँ पर Chelsea थोड़ी सी week है आपकी Liverpool भी नए manager के साथ season में जा रही है वहाँ पर आपके पास मौका है इवन एस्टन विला यहाँ पर आपकी Champions League football केलेगी तो उनकी उपर भी pressure होगे जैसे लास्टे न्यूकासल कूबर प्रेशर बना था तो यहाँ पर आपके पास अच्छा मौका है कि आप उस gap को close करो और top 4 के लिए नि top 3 के लिए fight करना शुरू करो लेकिन अगर same squad रहेगा same players रहेगे तो फिर compete कर पाना मुश्किल है आप देखो यहाँ पर Chelsea ने भी too many youngsters अपने team में शामिल कर रहे हैं और देखो यार इतने सारे youngsters जब हो जाते हैं तो उसमें फिर आपके पास वो leadership quality नहीं दिखती है और Chelsea का सबसे बड़ा concern यही है कि पहले बात तो पूरा young squad है और बहुत बड़ा squad है जिसमें से आपको players rotate भी करने पड़ेंगे कि आपने इतने players को first team football promise किया है तो वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा और आप Enzo Mariska से पहले season में कितनी उम्मीद लगा सकते हैं तो देखो conference league की उम्मीद ज़रूर लगाएंगे Chelsea fans करता है but at the same time अगर मैं यहाँ पर देखो न तो बारसलोना को काइदे में देखा जाए तो Niko Williams की signing करनी चाहिए थी not Danny Olmo की क्योंकि Danny Olmo आपके player वो है जो की आपकी profile में already exist करते हैं और सारे players लेकिन Niko Williams आपके लिए point of difference बन सकते थे क्योंकि आपकी जो wing play है वो थोड़ी weak है और उस case में यहाँ पर definitely आप बोलो कि Niko Williams आपको काफी help करने वाले थे but Niko Williams यहाँ पर reporters report कर रहे है he is much closer to Basuna than to stay at Athletic Bilbao अब उसके लिए Basuna को पहले players release करने पढ़ेंगे players यहाँ पर बेचने पढ़ेंगे और वो फिर fanbase के अगेंस जाने वाली बात होगी अगर आप यहाँ पर call लोगे कि आपको यहाँ पर sell करना है आपके फ्रेंकी डियों किसे player को बात अगर मैं करो यहाँ पर United की वापस से तो देखो यार entry में interested दिखरी अलनसर लेकिन entry यहाँ पर उनकी agent बोल चुके that he's focused on this new season and he wants to be part of United लेकिन यहाँ पर यही वाली बात है भाई management का call होना चाहिए city वहाँ पर Alvarez बेच रही है Alvarez को बेचते में वो दो बार सोच नहीं रहे है उनको पैसा भी मिल रहा है वो भी बात है यहाँ पर हम Maguire, McTominay से move on करने को तयार नहीं है इतने साल लगाता है इनको carry किया है हमने इन्होंने help किया है team को लेकिन अगर आप वागई में serious club होगर आप वागई में trophies जीतना चाते हो तो आपको इन players से move on करना पड़ेगा तो यह बहुत difficult pill है to solo की यहाँ पर Liverpool इतने time market में शान्त रहे है और उसके बावजुद उनकी window हमसे better हो सकती है और वहीं on the other hand अगर आप मैं देखूं तो यहाँ पर Manchester United जो की इतनी swiftly move कर रहे थी initially market में वो अब यहाँ पर बिलक चाहिए और आपको Premier League के अंदर consistency चाहिए तो उनको ऐसी team भी देनी पड़ेगी लेकिन आपके हिसाब से क्या Liverpool Zuby Mendy को sign कर पाएगी या नहीं बताइए मुझे comment section में और yes अगर आप interested ऐसे और वीडियो में तो please subscribe करना है इन इस bell icon को दबाना मत बूलेगा for future content बागी इसी के साथ मैं आपसे लोंग आल विदा बबाए टेक केर